Hi guys, welcome to the lecturer group. आज हमारा टॉपिक है Sexual Reproduction in Plants. जैसा कि हमें पता है कि प्लांट्स भी जो हैं वो लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, तो उनकी भी एक प्रॉपर्टी है Reproduction. तो हम आज उनमें Sexual Reproduction को देखेंगे कि Sexual Reproduction plants कैसे करते हैं।
तो आइए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि Sexual Reproduction जो है वो हमेशा फ्यूजन ऑफ गैमीट से होती है। उसमें टू पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, एक की तरफ से एग आता है जो कि फीमेल होता है पार्टनर, और दूसरे की तरफ से स्पर्म जो कि मेल होता है, और उनसे मिलके जाइगोट बनता है। तो प्लांट्स में भी ऐसे ही होती है Sexual Reproduction. अब प्लांट्स को दो टाइप्स के प्लांट्स होते हैं बेसिकली, जिनमें उन्हें डिवाइड किया गया है। एक ऐसे जिनको वाटर की ज़रूरत पड़ती है फर्टिलाइजेशन के लिए, मतलब उनके गैमीट फ्यूज़ तब भी कर सकते हैं अगर पानी मौजूद होगा, क्योंकि वो तैर के स्विम करके पानी में एक दूसरे के करीब जाते हैं, वरना वो एक दूसरे के करीब नहीं जा सकते। ऐसे प्लांट्स को मोसेज एंड फर्न्स कहते हैं। जबकि दूसरी तरह के प्लांट्स जिनको पानी की ज़रूरत नहीं होती फर्टिलाइजेशन के लिए, उनको एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म कहते हैं। उनको क्यों नहीं ज़रूरत होती पानी की? क्योंकि उनके पास स्पेशलाइज्ड मैकेनिज़्म और स्ट्रक्चर होते हैं गैमीट्स को फ्यूज़ करवाने के लिए या एक जगह से दूसरी जगह मूव करवाने के लिए। तो अब चलते हैं हम लाइफ साइकिल की तरफ प्लांट्स के। दोस्तों, प्लांट्स की लाइफ साइकिल जो है वो उसमें Alternation of generation देखा जाता है। Alternation of generation क्या है? ये बेसिकली दो जनरेशन्स का एक के बाद दूसरी का और दूसरी के बाद फिर से पहली का आना, इसको कहते हैं Alternation of generation. मतलब एक दो जनरेशन्स, जैसे कि Sporophyte generation है वो Gametophyte में चेंज हो जाती है और Gametophyte से अगेन Sporophyte generation जन्म लेती है। तो इसको हम कहते हैं Alternation of generation. अब मैं आपको बताऊंगा कि Sporophyte और Gametophyte बेसिकली होते क्या हैं। तो दोस्तों, आप लोगों ने प्लांट्स देखे होंगे। आपको एक हम कोई भी दरख्त ले लेते हैं, तो अब आपने उसमें देखा होगा कि पूरा दरख्त जो होता है नज़र आ रहा होता है, तना, उसकी शाखें, पत्ते वगैरह, ये टोटली क्या होता है, Sporophyte generation होती है। इसको Sporophyte generation बोलते हैं। और Gametophyte किसे बोलते हैं? Gametophyte जस्ट जब फूल लगते हैं दरख्त के ऊपर, तो उन फूलों के अंदर जो एंड्रोशियम और गाइनोशियम होता है, मतलब मेल और फीमेल पार्ट्स होते हैं रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, उनको जस्ट जो है वो Gametophyte generation कहते हैं। तो अब Sporophyte generation और Gametophyte generation का आपको डिफरेंस पता चल गया कि एक पूरा प्लांट जो है वो Sporophyte है, लेकिन जब उसमें फ्लावर लगा तो उस जस्ट फ्लावर जो है उसको हम क्या कहेंगे, Gametophyte generation.
तो मैं अब इन दोनों की जो है वो करेक्टर्स बताता हूँ। Sporophyte generation जो है वो डोमिनेंट होती है, एक तो लार्ज होती है, डोमिनेंट किस लिहाज से कि एक वो ज़्यादा अरसा रहती है। आपने देखा होगा प्लांट तो पूरी ज़िंदगी खड़ा रहता है, ठीक है, और इंडिपेंडेंट क्योंकि वो अपनी खुराक वगैरह खुद हासिल कर रहा है, वो किसी चीज़ पे डिपेंडेंट नहीं है, फोटोसिंथेसिस करके खुद खुराक हासिल कर रहा है। दूसरे नंबर पे जो कि Gametophyte है वो रिसेसिव होता है। वो एक तो स्मॉल होता है, फ्लावर जो हैं वो थोड़े टाइम के लिए लगते हैं, फिर वो जो है वो फ्रूट बन जाता है और फिर से प्लांट तो पूरी ज़िंदगी रहता है, लेकिन फ्लावर कुछ कुछ अरसे के लिए लगते हैं। तो ये एक तो स्मॉल टाइम के लिए होता है, दूसरा डिपेंडेंट होता है। ये अपनी खुराक वगैरह के लिए किस पे डिपेंडेंट होता है? Sporophyte पे। ये डायरेक्टली हासिल नहीं कर सकता खुराक वगैरह। दूसरा जो डिफरेंस है वो ये कि ये है, जो Sporophyte generation है ये स्पोर प्रोड्यूस करती है। स्पोर्स का मतलब है कि हैप्लॉइड स्पोर, क्यों कि इसमें मियोसिस होती है। तो Sporophyte generation में मियोसिस होती है, जबकि Gametophyte generation में माइटोसिस होती है। तो Sporophyte generation Sporophyte मतलब स्पोर प्रोड्यूस करेगी, और Gametophyte generation क्या प्रोड्यूस करेगी? गैमीट, जैसे कि नाम से जाहिर है गैमीट प्रोड्यूसिंग जो है वो इसको कहते हैं Gametophyte generation. तो दोस्तों ये है Sporophyte generation और Gametophyte generation. अब ज़िंदगी जो होती है प्लांट की वो इसी साइकिल में गुजर जाती है कि पहले Sporophyte generation आया, ये आप डायग्राम में देख सकते हैं कि यहाँ पे ये देखें Sporophyte generation है, इसकी मियोसिस हुई, Sporophyte ने स्पोर प्रोड्यूस करने हैं जो कि मियोसिस से होते हैं, तो ये वन एन स्पोर बन गए, ठीक है। अब वन एन स्पोर से क्या बन गया? Gametophyte generation, मतलब Sporophyte से कौन सी जनरेशन बन गई? Gametophyte generation. अब Gametophyte generation ने क्या प्रोड्यूस करने हैं? गैमीट्स। तो माइटोसिस से ही गैमीट वन एन प्रोड्यूस हुए। अब वो वन एन गैमीट्स जो हैं, एक मेल का एक फीमेल का, जब आपस में दोनों फ्यूज़ होंगे तो क्या बना देंगे? जाइगोट। तो जाइगोट जो कौन सा बन गया? टू एन। तो टू एन जाइगोट है, उसमें माइटोसिस हुई और दोबारा से Sporophyte generation बन गई, ठीक है। तो ये इस तरह जो है वो साइकिल चलता रहता है और जो Sporophyte generation है वो Gametophyte में चेंज हो जाती है। Gametophyte generation में जो है वो चेंज होने के बाद जो है वो कई बार सीड बन जाता है, सीड में जाइगोट बनता है, जाइगोट जब सीड मतलब ग्रो करता है तो फिर से Sporophyte generation मतलब नया पौधा बन जाता है। फिर से उस पौधे पे फूल फूल लगते हैं जिसकी वजह से Gametophyte generation आ जाती है और Gametophyte generation फूल से फिर जो है वो नया सीड बन जाता है जिसको हम जाइगोट बोलते हैं। तो वो दोबारा से ये वाला मतलब प्रोसेस जो है लाइफ साइकिल चलता रहता है। साइक्लिक है क्योंकि जहाँ से ख़त्म हो रहा है वहाँ से दूसरा आके वहीं से स्टार्ट हो रहा है। Sporophyte जो है उससे Gametophyte बना, Gametophyte से अगेन Sporophyte बना, तो इसको कहते हैं Alternation of generation. तो Alternation of generation को हम यूँ जो है वो डिफाइन करेंगे कि in plants two generation alternate with each other, sporophyte generation alternate with gametophyte generation and form again sporophyte, and sporophyte again uh, alternate with gametophyte generation and produce again sporophyte. तो ये जो alternation of generation है इसको हम लाइफ साइकिल ऑफ प्लांट भी कहते हैं। और आई होप सो कि आपको समझ आ गई होगी। कैसा लगा आपको लेक्चर? अगर आपको समझ आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा।